खरना जी तो जब बोलते थे तो कोने में खड़े होकर के भाचन करते थे लेकिन आज अच्छे ओरिटर है 25 करोण जनता में 403 बिरले सदस्य ऐसे हैं जिनको जनता ने अपना लीडर मान करके चुनाव जिदा करके यहां बेजा है और उन 403 का दाहित तो बनता है कि उन जनप एकसाओं पर हम खरा उतर सके खरा उतरने के लिए जनता के साथ सीधे संबाद हमारा होना चाहिए विधानसवा सत्र के बाद जब भी आपको उसर मिलता है कमेटियों की बैठकों को छोड़ करके या कोई विसेश सत्र को छोड़ करके या जब आप अपनी विधानसवा से जुड़े वे कारियों को देख करके यहां पर आते हैं उस समय को छोड़ करके जब भी आप अपने घर में होने जनता से जरूर मिले एक समय तैक कर ली जिए पूरी परकरिया को टाइम टैवल तै करने हैं अपने परी परकरिया का लेखे हम लोग भी अपना तै कर रहे हैं सोम बार से लेके ब्रेस्वत बार तक मैं और हमारे सभी मंत्रीगण लखनों में रहेंगे अगर कोई विसेश कारे नहीं है तो लखनों में हम उपस्तित रहेंगे और सुकरवार समीवार रविवार को हम लोग भी फिर्ड में रहेंगे अलग अलग जनपतों के दोरे पे रहेंगे जनपतों के दोरे के दोरान हम लोग जन प्रतनीजियों से भी मिलेंगे जनता से भी मिलेंगे विक्पास के बहुती काजियों का सत्यापन भी करेंगे समिक्सा बैठकें भी करेंगे आपको अपनी बात जो भी करने मंत्री के साथ अलग से बैठक करके अपनी बात को रखे समिक सा बैठक के दोरान आरोप प्रत्यारोप इस्दम बंद होना चाहिए उसकी गरिमा रखनी चाहिए और अगर आपको लगता है एक कोई बैठकी गलत है कोई गलत काम कर रा, उसका अलग से जब बैठते हैं उस दोरान अपनी बास को सालिंका के साथ रखे फ़लाना बिक्ति गलत है फ़लाने बिक्ति के बारे में आप एक बार जाज़ करवा जाए देखने लेकिन जब आप बैठक के दोरान समिक्सा बेठक के दोरान इस प्रकार के मुद्दों को उठाते हैं माहुल वहां का बड़ा विसाक तो होता है और जो फोकस पॉइंट होते हैं उससे ध्यान डाइवर्ट हो जाता है हमें इस जीच को हमें सा ध्यान रखना होगा और इसलिए सोंबार से लेकर के ब्रेश्वत बार तक माने जन प्रतिनितियों के लिए यहां पर मैं भी दोनों डिप्टी सीम भी हमारे सभी माने मंतरी गण भी यहां पर मौझूद रहेंगे लेकिन अच्छा होगा पहले से समय लेकर के आप मिलेंगे तो आसानी से आपको समय मिल जाएगा दूसरा सोक्रवार से लेकर के रवी बार तक तीन दिन तक फिर्ड में किसी ना किसी जनपत में कोई ना कोई मंतरी विभागिये कारे से सरकारी दोरे के तहट वहां पर रहकर करने जन परतनिटियों के साथ भी और अन्में लोगों से मुलाकात करेंगे मैं विधान सवा के अपने अध्यक्स मौदे से भी और विधान परिश्षत के अपने सवापती मौदे से भी इस बारे मैं नुद करूँ गा कि हमारा प्रयासों की जो पीधान सभा की कमिटियों की बैठक भी हो वह ओ मंगलं बार या बुद्भार की दिन हो जिससे मने बिधायक जब आएं तो वह दोरां कमिटियों की बैठक में भाग ले सकें और यहां पर किसी मंत्री सी ा किसी सी attitude करने है तो उस वहाँ पर फ्रस्तुद भी कर सके ये कुछ चीज़ें होती हैं जो बहुत चोटी-चोटी चीज़ें जिस पर हमें ध्यान देना होगा और उस प्रक्रिया के साथ अपने आपको आगे वढ़ाना होगा एक अच्छे जन प्रतिनिती के रूप में आदर से जन प्रतिनिती के रूप में आपकी चवी जीवन प्रियंत आपका साथ देगी है लेकिन अगर जन प्रतिनिती की चवी पर कहीं कोई डेंट आया तो आपके लिए जीवन प्रियंत वह एक अविसाप बन करके भी आपका पी प्रिवांसभा की सत्र में भाग लेना प्रोसीडिंग की करवाई में भाग लेना अध्यक्स मौदेवी लगते कर चुके हैं कि नए सतस्यों को हम मौका दें बोलने का मौका मिलना चाहिए प्रयास होना चाहिए पहले भाषन करें तो लिखित भाषन आप लेकर आएं एक घंटों बोल सकते हैं आपको भी थोड़ा घर में पड़ा अभ्यास करें फिर आइए बोलिए लिखित पहला वाषन लिखित बोलिए संसत में पहला वाषन जो था लिखित पड़ सकते हैं लेकिन उसके बाद कागस देखकर कि आप केवल पॉएंट कोई फुलेट इसे अपनी बात को रखने को व्यादत हमें डालनी पड़ीगी एक अच्छे विधायक की रूप में आपकी च्छवी बनेगी जन पेक सौंपर आप ठरा उतरते वे दिखाई देंगे और जनता आपको अपना नेता मान करके बार बार आपर विश्वास करेगी यहाँ जो है हमें करके दिखाना है और इस दिख से प्रभोधन का कारिकरम अत्यन तो महतुकूर कारिकरम है इस प्रभोधन के कारिकरम के साथ आप जुड़े मैं आपको हिर्दे से धनेबाद देता हूँ आपका अविनंदन करता हूँ मैंने राच्छेपाल महदे का मार्क दरसन आज हम मैं यहाँ पर प्राप्त हो रहा है मैं इसके लिए एक बार फिर से आप सब की और से मैंने राच्छेपाल महदे का हिर्दे से स्वागत और अविनंदन करता हूँ धनेबाद जये